कि वेल्कम बैक नाजरेन आपके साथ दुबारा हज़ी डॉक्टर रुबनाफी से देखी और जो बातों का सलसला हमारा तूटा था वहीं से हम दुबारा इसको जारी करते हैं जैसे कि हमारा टॉपिक चल रहा था के सेफटी प्रकॉश्चन के हवाले से में अभी जिकर करें गया अद्य जो भी आप टेस्ट कर देखां कऱता चार्श बाटरी करें इसे जो फॉर हैं जो परफ़के हैं तो उसको जुरू चेक करवाएं। उसमें चेक करवाने में आपको काफी चीज़ों की सहुलत यह होगी। अगर आप Iron Deficiency Detect करते हैं तो उसको ट्रीट कर सकते हैं। यह वह डिजीज नहीं है जो यह कोई डिजीज नहीं है। नॉर्मल फिनोमेना है हमारे एक iron deficiency का, iron deficiency की वज़ा से काफी चीज़ें आपकी होती है, दूसरी चीज़ ही होती है, कि अगर आप CBC करवा लेते हैं, तो उसमें आप, अगर पेशेंट थेलिसीमिया का है, मतलब बच्चा, तो वो आपका डिटेक्ट हो जाता है, कि मतलब उसको there's something wrong, तो उसमें आप treat कर सकते है, iron deficiency है, sickle cell anemia है, ये काफी, मतलब blood से related आपकी वो चीज़ें आ जाती हैं, सामने reports के उसको आप check कर सकते हैं, मजीद उसको confirmation के लिए डॉक्टर के पास आप जाएं, वो फिर मजीद उन्होंने जो test करवाने होंगे, करवाएंगे, इसी तरह अगर आप HbA1c, या इविन आप fasting and blood sugar test करवाते हैं, तो उसमें आपका detect होता है, कि आप got for bet कोई sugar के मरीज तो नहीं हो गएं, आपकी family history तो नहीं है, यह वो test हैं, कि जब भी मैं कहती हूँ, कोई भी doctor के पास आ रहा है, तो इतना patient aware हो, कि वो initiate कर आए इन चीजों को, तो उसमें हमारे लिए भी असानी क्या होती है, कि हम easily मजीद अगर आपको कोई भी चीज, बिमारी हमें शुबा लग रहा होता है, ऐसा नहीं कि patient आया, उसको counseling की, और हम normally, जो routine के तीन test हैं, वो हम लिख के दे रहे होते हैं, तो please यह कीजे कि थोड़े से aware हूँ, और लोगों को aware करें, इस platform का मकसद ही हमारे पास यह है, कि हम आपको aware करें, उन चीजों से के doctor के पास इतनी लंबी line में आप लग के जाएं, अपनी job से छुटी लें, और end of the time आप मेरे पास जब first time आएं, तो मैं वो ही तीन test आपको लिख कर दूँ, या वो ही pen killer लिख के दूँ, तो at least इतना आप लोग करके जाएं, एक पड़े लिखी गौम हैं, एक पड़े लिखे अंदाज से आप आएं, आप पूरी दुनिया में देखें, कि छोटे मोटे मसले मसाइल के लिए, patient कभी भी नहीं जाता, मगर इन छोटे मसलों को वो detect करावा होता है, क्योंकि वो aware है अपने घर से, अपने माहौल से, अपने स्कूल से, अपने कॉलिज से, तो वो इन चीज़ों को पता होता है, कि मुझे ये initiate जो मेरे routine test है, मुझे करवाने हैं, यह हमारे मुलक में बत्किस्मती कहलें, कि यह नहीं है, कि हम every six month, बखाइदा वह यह होता है, कि जिसका NIC card पे बखाइदा देखा जाता है, कि six month हो गए, फलाँ फलाँ शक्स अब तक चेक अप कराने क्यों नहीं आया, खौँ उसको बिमारी है या नहीं है, अभी हम इसी चीज़ पे काम कर रहे हैं, कि एंजियो जिस पे काम कर रहे हैं, कि आप ये एक routine के test हैं, six six month बाद must आप कराएं, उसमें God for but कोई अगर disease आ जाती है, कोई ऐसे मतलब चीज़ आ जाती है, जो के आप सोचते हैं, कि ये ऐसा नहीं कि फदर आगर जाके कोई disease कॉस करें, तो उसको treat किया जाता है, अब ये नहीं कि बिल्कुल God for but, वो पता चला कि सीए का patient हो गया, cancer का patient हो गया, तो उसके पास medicine of choice कुछ नहीं है, treatment of choice, ऐसाच कुछ नहीं है, उसके पास सिफ ये होता है, कि supporting medicine लेता है, किस चीज की cancer आपका फैल गया, खतम, अब आपके पास क्या है, कि सिफ उसकी degrees देखी जाती है, ये फर्स डिग्री है, तो ठीक हो सकता है, कि बाड़ी मतलब आपकी इस काबिल है, अगर वो बिल्कुल लाज से स्ट्रेच पे आया, जैकि आप देखें कि गौर्वर्मेंट के सेट अप में, मौस्ली हमारे पास patient आते हैं, तो हर बिमारी बिल्कुल जैसे end of the time होती है न, उस पे आते हैं, अगर पित्ता में पत्री हो रही है, जो के एक नॉर्मल फिनोमेना है, खवातीन के हवाले से, के 40 है, फैटी है, और ये फटाइल मतलब हो रही है, तो इन चीज़ा हम देखते हैं, तो वो डेफिनिटल हम एक कॉस करते हैं, कि इसकी बिमारी बन सकती है, पित्ते में operation की, अगर ये आप पहले से अपनी डाइट को कंट्रोल में रखें, उसमें जैसे कि अगर आप कुछ कौमे हैं, या कुछ मतलब एरियाज हैं, जैसे हम जादा तर देखते हैं पंजाब साइट के लोग, पंजाब साइट के लोगों में लाजमी, 80% खवतीन के पित्ते के operation होते हैं, 80% उनके खवतीन की पित्ते की पत्री होती है, मगर हम ये कहते हैं, क्यों होती है, ये क्यों नहीं आप देखते हैं, होती है, तो मतलब ये कोई fashion तो नहीं है, ना कि मतलब होती है तो एक मामी को ही तो चाची को तो नानी को सब को हो आप उसके कौस देखें उसकी वजाएं देखें लोगों को अवेर करें तो अभी एक रिसर्च रिपोर्ट आई थी तो उसमें बखायता बताया गया था कि 80-90% पंजाब की खवतीन और पंजाब के तो वहां जो अल्टरसाउंड करने वाला है वह कुछ नहीं करता है वो डारेक लेकर लेकर लीवर के उपर रखता है उसको साथी मतलब हैंगिंग फॉर्म में ये गॉल ब्लेडर होता है उसको पता होता है कि लेड़ी आई एजेंट्स आई यह दर्द बता रहा है कुछ नह करें अशैयला 태 Kalaf इसको नहीं रहा है कि यह कुछ रहा हुरी है कर सकते हैं डाइट में अपनी डेली रूटीन में अपनी फिजिकल एक्टिविटी जैसे कि हम्ने आपको बता है कर सकते हैं चहां, उस में आप ऐसा कर सकते हैं कि सबसे पहले चीज जैसे पंजाब को में उसल इनका living style कि बहुत जादा केती बाड़ी में ये लोग रहते हैं तो उसमें इनकी आहां इस्तेमाल दूत और दही का इस बहुत ज्यादा होता है दूत दही का इस्तेमाल से होता है नाज़िन आपने देखा होगा कि उसमें कैल्शियम की में प्धार इतनी होती है कि बाड़ी मे जिन एक लसी का ग्लास समझे जाती है एक सुबह में लसी का ग्लास लिया उसमें बुल्क ओफ मखन के लें उसमें कैल्शियम के लें इतना होता है कि हमारी बाड़ी की रिक्राइर्मेंट उसमें पूरी कर दी पता चला कि दुपेर के खाने के बाद जैसे हम कोल्डरिंग या क अब हमारे पास बाडी में इंपत्रण होनी की जगह थी नहीं हम पीडिए मlu तो यह दूद दही के इस्तेमाल या डेरी फ़र्म के चीजों से जैसे चीज हो गया आपने मक्षन हो गया आपका दही हो गया दूद हो गया इवन यह जो चाच सपेशली यह जो खासकर पंजाब साइट में बहुत जादा और यह कुछ इंटिरियर के कुछ दही लाख है जहा कि अ मुक्त वर्म पे में पहरें ऑग आज कि रहे हमारी बाड़ी में अगर भी इस सार्ग है कि अ लो फ़क टाया है और यह आपके पत्तों पत्रई आती क्यों है आपको पता होना चाहिए कि आपकी डायट में शीकों एक इसाचीजेश के बस्कोव जक्तिन Perecor आएं वहा अगर supplement कोई iron deficiency वाला है तो उसको चाहिए iron का इस्थिमाल अगर उसको कोई tablet नहीं ले रहा है अपनी डाइट से करना है उसके लिए source of पालक की easy है आप चीप प्राइस पे है पाकिसान में बहुत वाफर मगदार में बहुत अच्छी quality में आपको मिलता है पालक एक easy approach है calcium और iron क कि आप उसका resource करने के लिए easily उसको अपने इनर डाइट में ले सकते हैं मगर पालक का जादा इस्तेमाल क्यों आपके लिए पित्ते में पत्री का cause बनता है क्योंकि इसको धोते अच्छे से नहीं पालक में क्योंकि उसकी जड़ों में बहुत ज़दा मट्टी होती है उसमे बारिक मट्टी होती है जो कि एक चमकदार मट्टी अगर कभी आप बे प्रैक्टिकल देखें तो उसके दोने के बाद अगर आप उस मट्टी को रखेंगे तो उसमें आप देखेंगे शाइनी करते हुए कुछ जर्रात होते हैं जो कि जमीन में होते हैं और पालक में वह ख जो आइरेन डीफिशेंसी वालों को हम रिकमेंड करते हैं कि आप पालक का इसमाल करों तो मगर अगर अगर आप दो genuinely है जयसे आप ने ड्रैंड आउट किया उसको पयां आप पैने जब अब जोरे हएक पर चीजस्माने से पहले हैंusu से वालक करें elder Def врем आउगर चाईञ एक पानी करें इसको करें ये दो हिएंटीजनी प्तर्फ हैं जो पित्ते में पत्री की काउस्य हॉज्जत हैं अमरे अपने देहें लाखोमें बहुत जादा हैं अगर इसीं चीज को अगर आप यह न चีहरी ही लाखों में जाएं हैं या कराची के साइट पर देखें तो यहां के खावतीन में कम पाया जाता है, उसकी वज़ाई यह होती है कि यहां खावतीन कुछ डाइट प्लांस भी अपने रखती है, प्लस यहां दूद का इससमाल इतना नहीं है, थोड़ा सा यह कि जो बिल्कुल अपने आपको, मतलब डाइट के हिसाब से रूल्स कहते हैं, केस्टल बन जाते हैं, जो के पित्ते की पत्री का कॉज बनते हैं, तो उसमें यह होता है कि बैतर कि आप अपनी डाइट को देखें, प्लस एक घंटे की आप उसमें वाक करना चाहें, आदा घंटा सुबा, आदा घंटा शाम, नाजरें इसके साथ ही एक वक्त हो की आप हुआ टो के सथाधी इससे का करो, पाल चाहें?